हम मध्य प्रदेश में स्थित गुफाएं देख रहे हैं और इसे हम एक कोट के थ्रू देखेंगे। बहुत आसान तरीके से ये आपको याद होने वाला है। देखिए यहाँ पे तीन नाम मैं लिख दे रहा हूँ, भीमराय, मारा सिंह, मारा सिंह और उद्बी भाऊ, उद्बी भाऊ, ये तीन व्यक्ति हैं। ठीक है, भीमराय, मारा सिंह और उद्बी भाऊ, बिल्कुल सरल से नाम है। भीमराय, मारा सिंह और उद्बी भाऊ ने कहा अहो बाघ, अहो बाघ। इतना से याद रखना है आपको, तीन नाम याद रखना है और उसके बाद में बोलना अहो बाघ, है ना। भीमराय, मारा सिंह और उद्बी भाऊ ने कहा अहो बाघ। ओके, तो इसका मतलब क्या है, ये याद हो गया तो इसका मतलब क्या है, तो इसका मतलब है ये भीमबेटका की गुफा है। ये देखिए इसका आंसर है ना, ठीक है। कैसे निकालेंगे, ये कोड में ही आंसर है। मैं सम, समय बचाने के लिए ये सारे मैंने क्वेश्चन लिख दिया कि इस प्रकार के क्वेश्चन एग्जाम में बन सकते हैं और राज्य स्तर के लिए बहुत ही बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, राज्य स्तर की परीक्षा में आते ही रहते हैं ये। तो ये भीमबेटका, देखो ये भीम है ना, भीम यानी भीमबेटका और ये माँ से ये निकल जाएगा क्या, मृगेंद्रनाथ। ठीक है, ये दोनों ना रायसेन में है। क्लियर बात हो गई, आपको टेंशन ही नहीं लेना। ये देखो भीमबेटका, ये मृगेंद्रनाथ, ये भीमबेटका, ये मृगेंद्रनाथ, दोनों रायसेन में। तो स्थिति में हम यहाँ पे रायसेन लिख देंगे, रायसेन है ना, दोनों में हम स्थिति में क्या लिख देंगे, रायसेन। बिल्कुल सिंपल सी बात थी, इसी में लिखा है रायसेन। ओके, और इसके बाद में ये हो गया। अब मारा सिंह यानी मारा की गुफा ये सिंगरौली में, ये मारा की गुफा है थर्ड नंबर पे। तो ये मारा की गुफा कहाँ पे है, सिंगरौली में। मारा सिंह है ना, तो सिंगरौली में, सिंगरौली में ये कहाँ पे है, सिंगरौली में। इसके बाद में हम और आगे देख रहे हैं, इसके बाद में उदयगिरी, उदबी है ना, उदयगिरि की गुफा विदिशा में। तो ये उदयगिरी की जो गुफा है वो विदिशा में, बिल्कुल आसान उसी में दिख गया है ना। आपको एक बार कोड बस याद कर लेना, बिल्कुल आसान है। फिर इसके बाद में भरथरी की गुफा उज्जैन में, भरथरी ये है, उज्जैन लिख देता हूँ मैं उसके सामने, ये उज्जैन में, भरथरी की गुफा कहाँ पे है, उज्जैन में। इसके बाद में ये आदमगढ़ की गुफा होशंगाबाद, देखिए आदमगढ़ ये आपको दिख रहा होगा, ठीक है ना, आदमगढ़ ये होशंगाबाद में, आदमगढ़ कहाँ पे, होशंगाबाद में। ओके, फिर आपको बाघ, ये धा से ही निकाल लेना, धार है ना, बाघ, तो बाघ की गुफा धार में है, ये कहाँ से निकल जाएगा, बाघ घ घ जैसे दिख रहा है, धार, क्लियर है। इसके बाद में अब ये वाली गुफा और हम देख लेते हैं कि भाई शंकराचार्य की गुफा कहाँ, तो शंकराचार्य तो देखो शंकर को और क्या बोलते हैं, ओंकार बोलते हैं कि नहीं, तो ओंकारेश्वर में हो गई शंकराचार्य की गुफा, कहाँ पे हो गई, ओंकारेश्वर में। इसके बाद में कबरा, कबरा की गुफा ये है राजगढ़ में।
राजगढ़। कैसे याद करेंगे राजगढ़? कई को ना रायसेन राजगढ़ बहुत कंफ्यूजन रहता है, उसको ऐसे याद करते हैं। देखो भाई, यदि आदमी कबर में रख दिए हैं, इसका मतलब है, है ना, कबर में रख दिए हैं, अब थोड़ी देर बाद उसको गड़ा भी देंगे। कई लोग जला देते हैं, अपन याद रखते हैं कि भाई कबर में जो व्यक्ति को रखते हैं ना, कबर में, है ना, कब्र में रख दिया यानी तो गड़ा भी देते हैं। कई लोग बहुत सारे धर्म में गड़ा देते हैं, तो जैसे ही गड़ा दिए तो वो तो हमारे लिए राज हो जाता, तो आंसर हो गया राजगढ़। कबरा की गुफा कहाँ पे? राजगढ़। अब देखो पांडव नाम से ही समझ में आता कि भाई पांडव पचमढ़ी में है करके, पचमढ़ी होशंगाबाद जिला में। ओके, पांडव कहाँ पे? पचमढ़ी। पांडव नाम से ही मैच हो रहा, पांडव पचमढ़ी, पांडव पचमढ़ी में, बिल्कुल सिंपल सा। पांडव कहाँ पे? पचमढ़ी। इसके बाद में बिलोबा, बिलोबा है ना, बिलोबा ये कहाँ पे? ग्वालियर में। बिलोबा की गुफा कहाँ पे है? ग्वालियर में। बिल्कुल सिंपल सा है ना, ग्वालियर में। बिलोबा की गुफा कहाँ पे है? ग्वालियर में। अब हम थोड़ी सी स्थिति और क्लियर कर रहे हैं। अब हम फिर से ऊपर चल रहे हैं और यहाँ पे हमने देख लिए हैं ये मध्य प्रदेश में गुफाएं। अब मध्य प्रदेश में ये गुफाएं जो हैं ना, इसके बारे में हम थोड़ी सी जानकारी देखते हैं। जैसे भी ये भीमबेटका जो हैं, तो इसके खोजकर्ता, तो इसके खोजकर्ता श्री बाकड़कर थे, बाकड़कर है ना, बाकड़कर है ना, खोजकर्ता कौन थे इसका? बाकड़कर है ना। और ये खोजा गया था उन्नीस सौ सत्तावन अट्ठावन में, उन्नीस सौ सत्तावन अट्ठावन में, ठीक है, बिल्कुल सिंपल सी बात, उन्नीस सौ सत्तावन अट्ठावन आपको याद रखना। और एक विशेष प्रश्न एक ये भी है, यूनेस्को ने इसे विश्व धरोहर में कब शामिल किया? तो वो शामिल होने का वर्ष था 2003 में, है ना। मध्य प्रदेश में विश्व धरोहर में शामिल है भीमबेटका, है ना, आपको पता ही होगा, है ना, कि खजुराहो है, सांची है और फिर भीमबेटका भी में आप, तो आपको इसका सन याद रखना 2003 है ना, दो, दो, टू थाउजेंड थ्री, दो हज़ार तीन। इसके बाद में विशेषता, तो इसके बाद में विशेषता में हम क्या बोल सकते हैं, यहाँ पे विशेषता में ये बोल सकते हैं कि सबसे बड़ा गुफा समूह है ये, ऐसा लिख देता हूँ मैं, विश्व का सबसे बड़ा, सबसे बड़ा गुफा समूह, ठीक है, सबसे बड़ा गुफा का समूह है ये, क्लियर है, ठीक है। तो स्थिति में रायसेन खोजकर्ता बाकणकर वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन अट्ठावन में खोजी गई, यूनेस्को ने 2003 में इसे शामिल किया अपनी लिस्ट में, और विशेषता है विश्व का सबसे बड़ा गुफा समूह है। फिर भी मृगेंद्र नाथ की जो गुफा थी, तो मृगेंद्र नाथ की गुफा रायसेन में है, याद ही हो गया होगा, मृगेंद्र नाथ की गुफा ये कहाँ पे है? रायसेन में। इसके बाद में है ना, ये कौन से धर्म से संबंधित है, यदि हमें यहाँ धर्म पता करना है कि भाई ये कौन से धर्म से संबंधित है, तो धर्म में हम क्या करेंगे, ये बौद्ध धर्म से संबंधित है। मृगेंद्र नाथ की गुफा कौन से धर्म से संबंधित है, आ, इसको ऐसे याद कर लेते हैं, जैन धर्म से संबंधित है मृगेंद्र नाथ, तो ये जैन धर्म से संबंधित है। तो जैन धर्म कैसे याद करेंगे, देखिए भाई हमारे हम बात करें कि जो जैन धर्म है ना, ये जैन कैसे लाएंगे हम करके, जैन धर्म कैसे लाएंगे करके, तो हम ऐसे याद रखते हैं, जो जैन जो जैन तीर्थ तीर्थंकर थे उनमें ना एक लेडी भी थी यानी उसमें शामिल, है ना। तो उस लेडी का नाम क्या था? उसका नाम मल्लीनाथ था, है ना। उसका नाम क्या था? मल्लीनाथ, है ना। तो वो मल्लीनाथ जो थी ना यानी, तो वो जैन जैन धर्म में के तीर्थकर तो थे, तो अपन ऐसे याद कर लेते, जैसे नाथ आ जाएगा तो जैन धर्म याद हो जाएगा, जैन धर्म, ठीक है। इसके बाद में हम और भी देख रहे हैं, ठीक है ना, और भी हम देख रहे हैं इसको। इसके बाद में हम देख रहे हैं ये जैन धर्म हो गया। अभी मारा की गुफा सिंगरौली में है। मारा की गुफा की विशेषता क्या है? तो ये बौद्धकालीन है ना, बौद्धकालीन गुफा है ये, बौद्धकालीन गुफा। कौन सी गुफा है ये? बौद्धकालीन गुफा। कैसे याद करेंगे? देखो भी क्लास में है, देख लो भी बहुत सारे लोग बच्चे हैं, बच्चे लोग रहते हैं। और देखो पहले तो क्या होता था कि भाई है ना, है ना, कई लोग तो क्या चिढ़ाने भी लगते थे, बुद्धू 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 ऐसे बोलते। और फिर ना फिर उधर से टीचर का वर्क नहीं करो ना, तो कोई भी टीचर आता था उधर से आया और मारा, है ना। किसको मारा, है ना भाई, जो लोग वर्क नहीं करे होंगे, जो लोग बुद्धू है उनका भाई करे तो है मगर गलत सलत कर दिए हैं, तो ऐसे याद करते हैं मारा। तो भाई कौन उनको मारेगा भाई, जो भाई कमज़ोर बच्चा है, है कि नहीं, ठीक है ना, पढ़ना लिखना नहीं आ रहा है उसको, है ना, बता रहा है फिर भी नहीं समझ में आ रहा, तो उसकी पिटाई थोड़ी ज़्यादा होती है। तो ऐसे याद करते हैं मारक गुफा बौद्धकालीन। फिर उदयगिरी, तो उदयगिरी भाई विदिशा में समय, समय उदयगिरी का जो समय है उसको तो हमें याद ही करना पड़ता है। कैसे कैसे याद कर लेंगे हम, जैसे कि उदय, सूरज उदय होता है कितने बजे, बिल्कुल उदय होने लगता है चार, है ना, चार पाँच, चार पाँच बजे लगभग लगा, अभी तो पाँच बजे दिन निकलने लग रहा है ना, तो चार, चार से पाँचवीं शताब्दी, चौथी और पाँचवीं शताब्दी, ऐसे याद कर लेना है, ठीक है। मृगेंद्र नाथ की गुफा हम कैसे याद कर लेंगे, चौथी और पाँचवीं उदयगिरी की, है ना, उदयगिरि की गुफा हम कैसे याद कर लेंगे, चौथी और पांचवीं शताब्दी, याद हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद में यहाँ पे काल लिखा, तो भाई कौन से काल की भी है, तो गुप्त काल की। अब ये गुप्त काल कैसे याद करेंगे, ये गुप्त काल ऐसे याद कर लेंगे कि देखो चार पाँच बजे भाई सूरज तो नहीं निकलता है, गुप्त ही रहता है ना वो, हाँ उदय होने लगता है बिल्कुल, अब सुबह होने वाली है इसलिए उदय गुप्त काल में। इसके बाद में यहाँ पे उदयगिरी में कुल गुफा कितनी है, तो यहाँ पे ना उदयगिरी में ना जो कुल गुफा है वो कितनी है, बीस। कुल गुफा कितनी है यहाँ पे बीस। और यहाँ पे कुल गुफा बीस तो है, यहाँ पे एक नंबर वाली जो गुफा है और बीस नंबर वाली जो गुफा है वो कौन से धर्म से संबंधित है, ये तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, ये जैन धर्म से संबंधित है, ओके, है ना, जैन धर्म से संबंधित है। कौन से धर्म से, एक और बीस नंबर वाली है ना, गुफा नंबर एक और गुफा नंबर बीस, ये जो उदयगिरी में है ना विदिशा में, तो वो एक नंबर वाली और बीस नंबर वाली ये जैन धर्म से संबंधित है, ठीक है। इसके बाद में हम देखते हैं भरथरी, तो भरथरी की गुफा कहाँ पे है, उज्जैन में। भरथरी की गुफा कहाँ पे हो गई, उज्जैन में हो गई। और यहाँ का समय, समय यदि हमें बोले तो ग्यारहवीं सदी, ग्यारहवीं शताब्दी, ठीक है, ग्यारहवीं शताब्दी। अब भी यहाँ पे काल बोले कौन से काल में है ना, कौन से काल में, तो यहाँ पे परमार, परमार वंश का काल था। कौन से, परमार, है ना। तो यहाँ पे परमार वंश का जो काल था ने उस समय में ग्यारहवीं शताब्दी में परमार वंश का काल था। और यहाँ पे है ना जो भरथरी की गुफा उज्जैन में मिली है ने। और यहाँ पे जो भरथरी की जो कुल गुफाएं हैं ना, तो यहाँ पे कुल गुफाएं जो है नौ हैं, है ना। भरथरी नाम के जो उज्जैन है तो वहाँ पे कितनी गुफाएं हैं, नौ गुफाएं हैं यहाँ पे। इसके बाद में ना आपका आदमगढ़, और आदमगढ़ कहाँ पे, होशंगाबाद में। इसके बाद में होशंगाबाद में यहाँ पे हमें ये देखना है कि भाई ये क्यों प्रसिद्ध है, तो यहाँ पे ना इसलिए प्रसिद्ध है, शैल चित्रित गुफाएं हैं ये, शैल चित्रित गुफाएं, गुफाएं, शैल चित्रित गुफाएं ये, ठीक है ना। शिला, शिला है ना, जो शिला रहती है ना, चट्टान रहती है ना, उसमें चित्र बनाए गए हैं, ऐसी वाली ये गुफाएं। इसके बाद में भी बाघ की गुफा तो बहुत ही ज़्यादा बार पूछा गया है ना, तो बाघ की गुफा ये कहाँ पे, धार। और जो अन्वेषक है ना उसका नाम भी बड़े मज़ेदार, जैसे बाघ डेंजर रहता है ना तो उसका अन्वेषक भी बहुत डेंजर टाइप का नाम ही इसका डेंजर है ना, डेंजर फील्ड, इसका नाम ही हो गया डेंजर फील्ड। मेरे ख्याल से बहुत खतरनाक टाइप का रहा होगा, जैसे बाघ खतरनाक रहता ये भी खतरनाक टाइप का रहा होगा, तो इसका नाम ही हो गया डेंजर फील्ड। और इसका ना जो समय काल है ना ये पाँच से सातवीं शताब्दी, पाँच से सातवीं शताब्दी, पाँच से सातवीं शताब्दी। और ये इसका जो काल था यानी ये गुप्त काल था। काल में हमें क्या बोलना है, ये गुप्त काल की बात है। और ये धर्म जो बोलना है तो हमें धर्म में बौद्ध धर्म है ना। और यहाँ पे ना कुल गुफाएं ना पाँच थी, यानी पाँच, कुल गुफाएं यहाँ पे पांच थी। अब इसे याद कैसे करें, क्योंकि ये बहुत बार आता तो इसे याद करना जरूरी है। तो इसे हमने ऐसे याद कर लेते, देखो बाघ घ यानी धार तो हो ही जाएगा, अन्वेषक तो बाघ बहुत ज़्यादा खतरनाक होता है तो डेंजर होता है, तो डेंजर फील्ड हो गया। अब समय पाँच से सातवीं शताब्दी, पाँच से सातवीं शताब्दी है ना। इसके बाद में ना काल, काल को ऐसे याद कर सकते हैं। देखो बाघ ना बताऊँ अपने शिकार की खोज में ना कैसा गुप्त गुप्त जगह में बैठा रहता है, है ना, गुप्त जगह में बैठा रहता है और अचानक से ना वो जानवर पर हमला कर देता है, अचानक से हमला कर, कर देता है वो, ठीक है ना। तो आपको ऐसे ध्यान रखना है, बिल्कुल गुप्त जगह में बैठा रहता है, ऐसा लगता है कि वहाँ पे कोई नहीं है करके, परंतु वहाँ पे क्या रहता है, ठीक है ना, वहाँ पे वो बाघ रहता है। ओके, फिर इसके बाद में ना है ना बाघ रहता है और वो गुप्त जगह में रहता है, ऐसा हमको बुद्धू बना देता है कि भाई है ना जानवर जो है ना जो शिकार होने वाले हैं उनको बुद्धू बना देता है वो, ऐसे याद रख लेते हैं। और है ना, ठीक है ना। और बाघ के जो पाँव, पाँव के निशान से है ना गांव वाले पहचान जाते थे, पाँव पाँच, पाँव, पाँव से पाँच निकाल लेंगे तो पाँव से ही तो, पाँव से ही तो वो है ना पहचान लेते कि हाँ कोई बाघ आया था करके। इस प्रकार से याद कर लेना है। अब इसके बाद में शंकराचार्य, तो शंकर को ओंकार भी बोलते हैं, ओंकारेश्वर हो गया। अब विशेषता भी है शंकराचार्य की, यहाँ पे शंकराचार्य वाली जो है गुफा है ने, तो शंकराचार्य की गुफा में यहाँ पे ऐसा बोलना है, देखो यहीं पे लिखा है, देखो भाई शंकराचार्य ने शंकर की आराधना की। देखो शंकराचार्य ने, शंकर शंकराचार्य आ ही रहा नाम, तो शंकराचार्य ने शंकर की आराधना की, आराधना की। इसके बाद में ना कबरा की गुफा राजगढ़ में, इतना सिंपल से याद कर, पांडव की कुछ गुफा पचमढ़ी में है। और फिर इसके बाद में पांडव, जो पांडव लोग थे, तो पांडवों ने यहाँ पे अज्ञातवास गुजारा, यहाँ पर अज्ञातवास गुजारा। तो आपको ना ये बहुत इजी याद हो जाना वाला है। देखो पांडव, पांडव तो पचमढ़ी में है, और फिर पांडव तो पांडवों तो लिखा ही है यहाँ पे, तो पांडवों ने क्या करे थे यहाँ पे, अज्ञातवास गुजारे थे। ओके, बिलोबक गुफा ग्वालियर में है। Thank you.